। हुआ है और सबीको याद चुकर है। जैसे-स जोइन करते रहो आपना नाम बता में कॉम से कम कौन हो जिसको जानते हैं तो ठीक है जुसको पहले क्लास कर चुका है ऑठीक है लेकिन अगर कोई नया कोई आता है तो अपना नाम बता कि मैं कौन हूं ? की अच्छा जी तो अब हम लोग सेशन स्टार्ट करते हैं लोग जो है आज इतर से पहला दिन है तो आज इंट्रोड़क्शन वळला रखेंगे कि हम ब्लोग क्या पढ़ने वाले हैं कैसे पढ़ने वारे हैं सबसे पहले कौन पढ़ाएगा कौन पढ़ाएगा इसमें जो है अगर तुम आज डिसकस करेंगे रहूं सर जब उनकी क्लास होगी तो वो बताएंगे फिजिक्स में वो क्या क्या से लेवर उसका खतम कराना चाहते हैं और पूसर के बारें बतायेंगे जो देक रहे हैं वही लोग पढ़ाएंगे सबसे बड़ी बात ह यह अच्छा और क्या है कि gateway में जो हम लोग पढ़ा रहा है पिछले दो तीन साल से तो gateway में ही पढ़ा रहा है और एक अलग तरीके का जो डिजिटल तरीके का जो हम लोग पढ़ाने का हम लोग कोशिश कर रहे हैं इसका बहुत benefit हुआ है बच्चों को अच्छा feedback है तो इसी को हम तो अब आते हैं कि class कैसी format होगी? class format से मेरा मतलब है कि जो हम लोग class पढ़ाते हैं वो कैसा रहता है? पहली छीज़ बता दे, कि यह जो format है वो digital है तो हम लोग जो diagram है, जो question है, theorie है उसको हम लोग printed form में इसको दिखाते हैं आपर खासकर जब online पढ़ाई की बात होती है तो इसमें वो जो system होता है कि चलो wide board पे लिख लिया उसको record करके upload कर दिया वो इतना effective नहीं होता है तो जो online पढ़ाई online तरीके से ही की जाए तो ज़्यादा उसका benefit होता है तो जैसे देखते होगे बहुत लोग क्या करते है class में record करके उसको YouTube पे upload कर देते है ठीक है effective भी है लेकिन ज़्यादा effective अगर उसको digital तरीके से किया जाए तो वो ज़्यादा effective होता है अच्छा ये पहली चीज़ हो गई format जो है digital होगा अच्छा बीच बीच में कोई भी सवाल तुम्हारे मन में आये कि अच्छा ये ठीक से समझ में नहीं आ रहा है अच्छा इसको और थोड़ा detail में हम बता दे तो वो चीज़ पूछोगे ठीक है ठीक है अच्छा और फिर दूसरी चीज़ क्या हो गई classes जो है वो live है और interactive है इंटरेक्टिव classroom जैसा नहीं होगा कि हम लोग classroom में बैठे हैं तुरांद हाथ खड़ा कर दिए कि सर में बता दो ठीक है जो हाथ जो खड़ा किए वो अब तुम्हारा comment है तो जाओगे चैट पे लिख दोगे सर यह बला फिर से हरतर के student है कुछ लोग गाओं में रहते हैं जिसका internet थोड़ा बहुत बढ़िया नहीं होता है कमजोर रहता है तो इस वज़े से हम लोग YouTube पे करते हैं YouTube में कम से कम क्या होता है कि थोड़ा कम भी data रहता है थोड़ा कम speed रहता है तो भी manage हो जाता है तो उसका यूज करेंगे और जब तक नहीं मिलता है तो YouTube में ही चलेगा ठीक इंटरेक्टिव रखेंगे इसको फिल क्या है DPP format अच्छा DPP जो हम लोग जो देंगे DPP इसका मतलब हुआ है Daily Practice शीट इसको हम ले देता है DPP कई लोग यूज करते हैं यह टर्म इसका मतलब होता है Daily और Practice ज़्यादा तर हम लोग DPP यूज करेंगे Daily Practice Sheet मतलब नाम से ही क्लियर है आज का आज ठीक आज पढ़ाया गया और आज ही उस exercise को करना है तो उसका फायदा होता है अच्छा DPP में हर तरह के question मिलेंगे तुमको कुछ बहुत आसान रहेंगे जो ज्यादा तर EKTU या concept बिल्ड करने के लिए होगा कुछ medium लेवल होगे main कुछ बहुत tough होगे जही advanced type हर तरह के question है जिस जो जितना कर सकता है उसको करेगा और जो नहीं हो पाएगा उसमें टीचर्स लोग आपकी help करेगे इसमें कुछ बच्चे जो पहले से पढ़ रहे हो सकता है कोई 12 में हम लोग के नहीं पढ़ा हो और या कहीं कोई कोर्स किया हो लेकिन उसको अच्छा ना लगा हो और फिर से एक समरुक कर तयारी करना चाहता है तो question जो है हम लोग हर साल बद अपनी पढ़ता सेम booklet सेम डीपीपी हर जगा 80% सेम होता है 20% जो है टीचर्स लोग अपनी इच्छा अनुसार उसको चेंज कर देते हैं या या जो class का जो जो लेवल है जो local touch है उसके हिसाब से थोड़ा थोड़ा बदल दिया जाता है हर साल question हम लोग बदलते रहते हैं जै हम लोग ने बढ़ा दिया रिजनिंग वाले question अब कम आते हैं तो वो कम कर दिया तो जैसा है सब competition चेंज होगा वैसे वैसे हम लोग question भी उसको बदलते रहेंगे हर साल ठीक जब आप लोग अगले छह साथ आट महीने तक जब आगले साथ जड़ी एकजाम होता है जब तक आप प्रहाई करोड़ोंगे पैस्ट आपका regular होगा फिलाल Monday decided है Monday हर Monday को test होगा हो सकता है कि पहले दू हफ्थे में यह पहले तीन हफ्थे में Monday को test नहों क्योंकि हो सकता हो ज़्यादा पढ़ाए नहीं होगे तो लेकिन आगे हर Monday टेस्ट होगा किस तरह कर टेस्ट हो थोड़े दिर बाद हम लोग देखेंगे फिर कि उसमें जब तुम जाते होगे मॉबाइल का एप जब खोलोगे तो उसमें एक चैट वाला हिस्सा है उसमें चैट में जब क्लिक करोगे तो तुम्हारा बैच भी होगा ठीक है? अपने बैच में Maths कालग बैच होगा Physics कालग होगा तूसमें जाकर अपने सवाल पूछते रहना है ठीक है जैसे कि अमल तुम्हारा एक question आया था ठीक है तुमने बोला कि confidence नहीं आ रहा तो उसको मैं reply कर दूँगा है ठीक है इसी तरफ कोई भी जो question जब तुम पूछते हो तो teacher हो सकता है दो चार गंदर वेट करेगा कि हो सकता को student आपस में दूसरे का doubt solve कर पर ले नहीं हुआ तो teacher उस question को solve करके आपको बेज देगा ठीक क्लियर है तो doubt वाला जो chat वाला है उसका use करना है simple है अपना जो question है लिख लोगे photo कीज के भेज दोगे कोशिश क्या करोगे कि जो printed question है उसका photo कीज के भेजना हाथ से लिख करके question मत बनाना ठीक है solution के लिए ठीक है question अपने हाथ से मत लिखना कई बर तुम हो सकता है कि तुमारी handwriting कुछ और teacher पढ़ ले और वो उसका time हो सकता है कि बेस्ट हो जाए ठीक है तो वो बत करना ठीक है मोबाइल के app में एक assignment section दिखेगा और एक और देखेगा study material section दिखेगा एक नीचे कोई link दिखेगा ठीक है उसका photo हम दे सकते थे हला कि तुम लोग थोड़ा साथ explore करोगे तो तो बनाशन जाएगा study material करके एक link नीचे study material study material में क्या होगा जितने dpp booklet है हम लोग उसमें pdf के form में डालेंगे pdf के form में ठीक है और उसको तुम देख सकते हो वहां से ठीक है assignment भी है उसका usually कई बार हम लोग डेडलाइन दे देते हैं कि परसो दो बज़े तक तुमको submit करना है ठीक है online test online test जो है मोबाइल पर तो देही सकते हो लेकिन अगर पॉसिबल होगा अगर पॉसिबल होगा जब तक lockdown ने खुल रहा है तब की बात अगर पॉसिबल होगा तुम्हारे पास अगर कोई laptop है तो कोशिश करना कि laptop से दे दे क्योंकि वह रियल टेस्ट जासा होता जब असली में एक्जाम देने जाओगे तो computer पर होगा mobile पर नहीं होगा और mobile पर कई बार क्या बहुत छोटा होजाता है तीन घंटे का टेस्ट चे गंटे का टेस्ट संभव करने को तो कर लोगे लेकिन वह उतना अच्छा नहीं होगा ठीक है तो laptop अगर हो सकता है तो कर लेना औ हमारे यां computers है हम लोग अपने याई online टेस्ट करा देंगे लेकिन जब तक lockdown नहीं खुलता है सिर्फ online का हिसाब किताब है तो mobile से टेस्ट होगे ठीक है जैसे कि जो crash course वाले हैं उनका टेस्ट अब बढ़ने वाला है 20 तारीक के बाद पिर क्या है lectures जो भी हम लोग class ले रहे ह उसमें जब video section में जाओंगे तो video section में हम लोग upload कर देंगे अब इस वाली batch की जो बात हो रही है target जो चलता है आज का भी lecture हम लोग उसमें डाल देंगे इंट्रडक्शन वाला जो है उसमें डाल देंगे video lecture उसमें link डाल देंगे उसमें तुम देख सकते हो यह कोशिश करना है कि mobile पर देखने की जगह class live आके अटेंड करो जिसमें तुम्हारा interactive हो यह तो उसके लिए है कि तुमको फिर से रात को मन किया कि नहीं एक बार फिर से देख लें कुछ चीज़ें clear नहीं है कुछ समझ में नहीं आया या किसी कारणों कुछ emergency आ तुम class नहीं कर पाए तो video lecture में जाकर देख लेना ठीक है वो शिशे करना है कि इसको हम लोग मोबाइल के जगह live interaction में करें ठीक है कमेंट देखने किसी समय पर कोई भी सवाल हो कोई भी comment हो तुरन पूछोगे ठीक है और आखरी तक देखोंगे वीडियो बहुत सारी interesting चीजे हम लोग discuss करेंगे बहुत स एक वीडियो बनाया था online offline coaching का तो उसको summarize एक बार फिर से कर देते हैं जैसे क्या है कि online coaching का एक बड़ा डिस एड्वांटिव है discipline वाली बात हो जाती है discipline मतलब जैसे अभी तुम देख रहे हो थोड़े दिर बात लगेगा कि अरे यह वाला चीज तो सब लपा चुके हैं पहले ही छोड़ो कभी बात में और वीडियो देखेंगे ठीक है और पर पता चला कुछ और मैंने बताया जो तुम नहीं जानते थ ग्लास जाता है आगी कंद्रों डर बना रहाता है कि रहे मुझे करवाई करना रहा है नहीं तो प्रबढ़ जाएगा ठिक और ऑविसली सिर्फ ओनलाइन जो लोग पढ़ाई करते हैं फ्रस्टा पढ़ जाता है सभी बात है क्योंकि जैसे मुझे कोई बुक्लिट नहीं देना है कोई आके क्लास में बैठा नहीं है कोई बिजली का बिल नहीं कुछ नहीं तो coaching वालों को भी सस्ता पढ़ता है स्टुडेट को भी सस्ता पढ़ता है budget का problem है तो online कर सकते हो content online में बहतर होता है बहतर होता है जैसे अभी मैं जो करा रहा हूँ यह थोड़ा ग्राफिक्स का यूज कर लेंगे थोड़ा और वीडियो दिखा देंगे हाला कि हम लोग अपनी कोचिंग में जैसा online में जितना ग्राफिक्स जितना वीडियो जैसा करते हैं exactly वैसे ही class में करते हैं तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता हमारे online offline में हला कि offline मे है और बैह스터 हो जाता है आपको online की वह जो अच्छी चीजें और देखने को मिल जाएंगे कोन चूवता है जो बैहतर सेलेक्षन बैहतर रैंक होता है कि आप लोगा छल्गा होगा थोड़ा-थोड़ा कि आउन्लाइन में पढ़ तो ले रहा है सब समझ में भी आ जा रहा है लेकिन जो टीचर के साथ बैठ के जो डिस्कस करने का मज़ा है वो नहीं होता है ठीक है और काफी हद तक इंटरनेट पे आपकी डिपेंडेंसी है यह इंटरनेट बहुत बड़ा जो है जानलेवा चीज है इंटरनेट की वज़े से कई सारे लोग बहुत परेशान होते हैं कई बार तो हम लोग क्लास करते हैं और उस दिन पता चलता है कि आज जीओ का कुछ प्रॉब्लम हो गया तो क्लास में गड़बड़ी हो गई तो हम लोग को स्टेडूल करना पड़ता है क्लास के अरे अच्छा अब हम लोग आते हैं कि असली चीज असली मुद्दा है कि ऑनलाइन पढ़ाई करना कैसे है यह बहुत बड़ा सवाल है और बहुत कन्फियूजन वारी चीज़ है परह्णे जूक्योंकि फिलाल अगले एक-दो महीने या तीन महीने भी पहणे तीन महीने बहुत ही प्ढाई आखी और बहुता सब्मझत ब्रेक नहीं होनी चाहिए, तुम शुरुवात से लेकर अंत तक, जब तक क्लास खतम नहीं होता है, तब तक उस यूट्यूब लिंक, उस यूट्यूब वीडियो को बंद मत करना है, यह नहीं कि उसको पॉज कर दिया, चलो अब आज साम को देखेंगे, चलो अब राग को द फायता ज्यादा होगा, एक टम क्लास वाली फीलिंग आएगे, ठीक, अच्छा क्लास पर जब तुम बैठते होगे पढ़ाई करने के लिए, एक नोट बुक लेकर आते होगे, पैन, कई लोग दो कलर का पैन यूज करते हैं, एक हैडिंग के लिए, एक उसके लिए, ठीक है कौपी किताब के साथ बैठना है, ठीक है, कौपी किताब के साथ बैठना है, यह चीज़ समय आई, अच्छा, फिर क्या है, एड देखते होगे, बड़ी-बड़ी कुझे कभी भी पढ़ाई करें, ठीक है, जिनके इरादे बुलंद हैं, वो कभी भी पढ़ सकते हैं, कहीं के साथ पढ़ना है और कभी भी नहीं पढ़ाई करना है अगर मेरी क्लास सुबह ग्यारा बज़े है तो ग्यारा बज़े से लेके एक बज़े तक की क्लास उसी वर्क्त क्लास करना है ठीक है नौट इनी टाइम कभी भी नहीं पढ़ना है कभी भी पढ़ने के चक्कर में तुम्हारा डिसिप्लेन कोई स्केड्यूल को टाइम टेबूल नहीं बन पाएगा ठीक अच्छा ये एक चीज़ बात समय में आ रही है अच्छा और क्या है भाई कभी देखा है तुम लोग यूट्यूब पर तुम कुछ सोचे कि चलो आज जाते हैं यूट्यूब पर इंटेग्रेशन के बारे में कुछ पढ़ते हैं यूट्यूब थोला मुवाइल पर इंटेग गया की हिन्दो मुसलिम कैसे इंट्जेग्रेट हों गया आपसमें कैसे एक साथ रह सकते हैं फिर उसके बाद कुछ और गाने चलने लेएंगे ति फिर प्र मिजिक चलना अन्यूट्यूब में तो एक लिख से दूसरे लिंक अजीधर था पटा चला की यह भी देख सकते हो इस टीचर का भी देख सकते हो उस टीचर का भी देख सकते हो पता चला जो पढ़े हो समझ में तो आया ही था तुमको अब और भी कुछ पढ़ लिए जो समझ में और अगर संभा तो करना जब हम लोग क्लास करेंगे तो कितनी दिर क्लास करेंगे दो गणटा क्लास करोगे हो सकता है कि दो-तिन महिने बाद तिन चार गंटा हो जाए क्लास तीन चार घंटे उनलाइन पढ़ाई और फिर उसके भीए विस बी आउनलाइन मतलब छे साथ आट गंटा क्या गंप्यूटर या मोबाईल ने तुम देखोंगे तो तुम आरी आखो में दर्ध होगा कि नी ओगा क्या ग्रथ होती हैं बहुत जदा मोबाईल यूज करने से क्या के दर्ध होती हैं त्रक पर कमेंट प्लगे कि क्य जया बहुत देद तक मोबाइल पर तीन चार पांच इंट will in the honest तरह 12 क्या और आख्म में दूस को मैंना पास्राइन बिलिको के हैं лять मैं इंतिजार कर रहा हूँ तुमैरे comment घर्रेमं अ आटनल शर्वे करना चाह होराओ देखराओ हाँ ठीक है और भी लोग जो लोग भी लाइब है हाँ ना परस लोग तुम्हारा तो पता नहीं कुछ स्ट्विट कहते हैं कि हाँ हो रहा है कुछ बोलते हैं कि मैं तो बना ही हो अनलाइन के लिए मेरा जनम इस दुनिया में हुआ है कि मैं दिन भर मोबाइल पर है आपकी अपकी सबकी अलग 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 तरीके से लोग प्राई कर सकते हैं लेकिन जहां तक मेरा सवाल है दो से चार गिंटे बाद में अख्मा दरोन लगता है क्यों प्यूटर या लाफटाप तो हम तो करते ही है भाई तुमारे लिए कंटेंट बनाना है सब कुछ करना कि लाफटाप पर करना है तो वो है तो इसमें क्या होता है कि आप एक काम कर सकते हैं एक चश्मा आता है हग उस पे र्रेडियेशन से बचाव के लिए होता है ज़्यान था तरह सौफ्टवेयर या ऑफिस जॉब करने वाले एक स्पेक लेते हैं उस पे एक कोटिंग रहती है जो कम्प्यूटर रेडियेशन से बचाता है ठीक है अगर बहुत प्रॉब्लम होगी तो इस चीज़ का यूज कर सकते हो फोड़ा आपको पे स्ट्रेन हलका सा कम आएगा यह तो टेंप्रेरी मेजर है लेकिन मैं तो इससे भी ब्यातर उपाय बताता हूं दो हंटा क्लास उसके बाद तुम्हारा मुबाइल लाप्टोप पर्मानेंट पंद क्या फिर फिर बुकलेट कहां से मिलेगा बुकलेट हम लोग प्रवाइड करेंगे इस कोचिंग में जितनी बुक्स बुकलेट उससे संबल दित है पीडिएफ नहीं बुकलेट हमारे यह क्यां से कलर कर सकते हैं और फिस फुना या निघ्या ऐख सकते हो एक सबसेट कर सकते हो तो पूपले लेकिन ऐलैंक्लास करना है लेकिन जो असली पढ़ है यह द मुक्स बुक्स सब्सक्राइब बुक से ही असली पढ़ाई आती हो जब तो को पेपर ना देखो पेपर देखके लिखो नहीं उस क्वेश्चन पर मार्प ना करो कि यह अच्छा था यह बुरा था यह रद इस तरह के कुछ कमेंट ना करो वह मजा नहीं आएगा चीज़ और एक और चीज़ ह कि जब तक तुम क्लास के अलावा छे से दस घंटे तक और पढ़ाई नहीं करोगी बहुत बढ़िया रैंक नहीं आएगा सेलेक्शन हो सकता है हो सकता है कुछ मिल जाया ठीठा कॉलेज भी कहीं मिल जाया ठीठा का भी डिफिनेशन ना लगया गौर्मेंट कॉलेज हो सकता अगर तुमको आयाइटी करने का मन है या एनयटी करने का मन है तो छे से दस घंटा तो अलट से पढ़ाई करना ही है वो मॉबाईल पे संभव हुआ है भाई मॉबाईल पर कोई पढ़के टॉप रंक ईटी में लाया है मैं तो ऐसा नहीं जानता हूं किसी िश्या इंसान को तो मैं असा नहीं जानता हूं ठीक है सेलेक्शन हो जाएगा लेकर राइंक नहीं आएगा ठीक कुछ और बाते करते हैं ऑनलाइन पर ही और भी मेरे पास पॉइंट है क्लास जब आनलाइन कर रहे हैं यूट्यूब वाला तो ऐसे पढ़ों के आफ लाइन ही है मतलब कि अगर तुम वहां से हिल गए अगर वहां से क्लास बंद कर दिये तो टीचर गुस्ता हो जाएंगे यह समझ के अगर पढ़ा ही करोगे तो बड़ा अचा है लो डिस्ट्रेक् है उसी के बगल में तुम अनलाइन पढ़ाई कर रहा है ऐसे बाद करना ठीक है पढ़ाई ऐसे करना कि कहीं अलग कहीं जगह मिल जाए जहां पर कोई तुमको डिस्टर्ब नहीं कर रहा हो ठीक है और अगर इस वीडियो को कोई गारजियन देख रहा है तो उनके लिए मेरा है जब कोईन में बच्चे आते हैं तो टीचर ही गारजियन होता वो देख लेता कि बच्चा कब आ रहा है कोचिंग कब जा रहा है इसका अटेंडन्स लग रहा है कि नहीं लग रहा है और घर पर पढ़ाई कर रहा है toAttAl लोग यह भी देख सकते हैं कि अगर क्लास ग्यारा से एक बजे है तो ग्यारा बजे आया की नहीं आया एक बजे तक पढ़ाई किया की नहीं पढ़ा यूट्यूब पर कुछ और तो नहीं देख रहा है हाला कि जहां तक टार्गेट बैच का सवाल है जब ट्वेल्थ पास वाले वह बच्चे ऑलरी मेच्योर हो जाते हैं यह समझते हैं थोड़ी सी 910 या 11 वालों के साथ थोड़ा ज्यादा रहता है थोड़ा मेच्योरिटी की कमी रहती है अभी तो तुम लोग ऐसी लग रहा हु जैसे अफ-्लाइन चलता था कोशिश करना है कि अफ-्लाइन ही जैसा है ठीक है एक और टिप दे रहा है है जिस्योर बेशरम बनना है यह बेशरम मतलब की अगर कुछ ना समझ में आए तो उन्लाइन में dud निया के सामने में कैसे पूझलू कि अरे यह तो नहीं है। हम लोग क्लास दुनिया के सामने कर रहा है वही हम लोग ऑं-लाइन जो है यूतीउप में कलो दोमेन कर रहा है एक है यहां पर जो है गोरफपुर में किसी की हिंमत नहीं है कि ऑन्राइन में पाप्लिक डॉमेन में को जल्धी पढ़ाने को तयार हो रहा है उंकू लग रहे मेर पूछना है कि यह वाला कॉंसेट फिर से यह वाला कॉंसेट में यह कैसे होगा मुझे तो लग रहा है कि यह यह उपर नहीं यह नीचे जाएगा कुछ भी confident रहना है अपने यहाँ पर confidence रखना है कि हाँ मैं कर सकता हूं तो बेजिजग सवाल पूछोंगे और क्या है वहीं स्पीड आते यूटूब में तुम एक शीज ध्यान वाज़े यूटूब का लास करते होगे अभी भी जब कर रहे हो तो उपर तीन डॉट दिख रहा है ऐसे दिख रहा होगा तुमको कुछ ऐसे एक डॉट एक डॉट और एक डॉट ऐसे यूटूब पर दिख रहा है यह मैं देख लूँ कि हुए अरे मेना टॉट तो ठुब गया ठीक है ऐसे करके तीन डॉट होगा तीन डॉट दिख रहा है यूटूब पर तो वो तीन डॉट से तुम क्या कर सकते हो जब क्लास चल रही है ठीक लेकिन कई बार तुमको मन होता है कि नहीं एक बार फिर से क्लास कर लें उस क्लास में जो है बीच में एक सवाल मुझे ठीक से क्लेर नहीं हुआ था उस वक्त तो यह बहुत बड़ी सुमिधा है तुमारे साथ कि उस चीज को तुम फिर से देख सकते हो जब हम लोग मोबाइल एप में उस यूटूब क्लास को फिर से डाल देते हैं तो तुम जाके तीन डॉट पर जाके जब दुबारा देख रहे हो तो उसमें स्पीड बढ़ाने का ब्हुता है उसको दो गुणा स्पीड से कर सकते हो तीन गुणा स्पीड से तो हो सकता है कि तुछ 들어옲 आप जो फिर सिड्री AmaICK ना देना पड़े हो सकता है 40, 50, स्केर लो जल्ड देंड जल्दे झाल चैसा उसी करते हैं तो यूचूब में स्पीड बढ़ा सकते हो ध olduğimana स्क 50 करण बोस्तमारा डेटा कि अधिन गूर्ण होने वाला है तो तो डेटा को भी कंट्रोल कर सकते उसी डॉट पर जाओंगे उसपे रेजीलूशन होता है कि रेजीलूशन समझे रहां कि कि इतना हाइग कॉलिटी में देखोगे ऑट गडेजिलेशनने थे तुमको देखना है कि यह वह Day-definition में देखना है या 720 वाले में देखना है जितना High Definition में देखोंगे और आच्छा फील का मंदा आएगा लेकिन अभी उतना ही खर्च होगा ठीक है तो तुम्हारा गड़ू गाख एक दा शार्प इमेज नहीं दिखेगा तो चाहोगे तो तुम डेटा को कंट्रोल कर सकते हो ठीक है वो भी एक यूट्यूब में है तुमनों देखी लोग है ठीक है दूसरी चीज है कि बहुत सरे लोग ऐसा भी इस साल खासकर डिसाइड करेंगे कि यार मैं सिर्फ ऑनलाइन ही करू हो लेकि उस में इक चीज समझ जाना कि आप जो है इनसान जो होता है ऑइडिल अनैचल'RE सोशल होता है उसको दोचार लोह से मिलना होता है खास्कर तुम्हारी एज में कि कुछ बच्चों से मिले और तुम्हारा क्या चल रहा है कैसी पढ़ाई चल रही है, समभे चल रहा है थोड़ा मिले, साथ में चाए पिले साथ में गोलब्बे खा लिए ये जो भी तम तो लगता है जब तुम लोगों से मिलते हो तो तुम ज़्यादा खुश रहते हो तुम एस इंसान तुम को खुश रहता है तुम को थोड़ा सा लाइफ में happiness रहता है तुम अच्छा परफॉर्म करते हो पूरी तरह से ऑनलाइन हो जाने पर एक डर बना रहता है कि तुम तीन दी चार दिन तक घर से बाहर नहीं निकले बस लगे हुए हो पागलों जैसा तुम एक चैप्टर उठा लिए ट्रिग्नोमेट्री और पता चला कि किसी के साथ 5-10 मिनट बात कर लिया थोड़ा लूड़ों खेल लिया थोड़ा सा कुछ होता ना कुछ ऐसा काम कर लो कि तो तुमारा दिमाग थोड़ा सा हट जाए पढ़ाई से ब्रेक लेना है बेसिकली सब्सक्राइब करना है दो तिन घंटा पढ़ाई किया 15-20 मिनट ब्रे किसी को की वरいや कुछ भी कर लिया कुछ ब्रेक मेंति रहना है अगर ऑनलाइन भी कर लाया तो थोडा सा सोशल रहे ना वोगों से बात्सित करते रहना है ठीक है नहीं तो फ्रस्ट्रेशन होता है कही कर रहा है ऐग अगiddर कर रहा है क्या तुमको यह लाजिकल लग रहा है है यह न अभी तक सब बाते समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाहरा हूं ठीक है इस तरह के चीजें जल्दी कोई बताना नहीं चाहता है ठीक है बहुत अलग समय हैं ठीक है क्लास में रहते हूं तो मैं ऐसे ही यह सब चीजें समझाता रहता हूं लेकिन आन्लाइन में इस तरह का चीज बताना बड़ा मुश्किल होता मैं इसलिए बहुत मैंनत से सब्सक्राइब और पॉइंट्स करके बनाया हूँ ठीक है अच्छा आते हैं और कौन से घ्यान की बाते करते हैं के स्टडि टेबल चात तुम लोगं किसी टेबल कुर्सी पे बैठके पढ़ाई करते हो कि बैडा में पढ़ाई करते हो ऑफी spacecraft में बैठके नहीं की पा Mirallet कि सब्सक्राइब करने का और दो कोई बेतर तरीका नहीं है वही बिस्तर में लेट के पढ़ाय करना जो पर में घुस के कोने में पढ़ाय करना नहीं होसकता विलकुल बेकार तरीका थे झार ऐ। इवन थ्योरी भी पढ़ाई कर रहा हो, केमिस्ट्री पढ़ाई कर रहा हो, और गैनिक रट रहा हो, वह भी सोफा में नहीं, वह भी लिख लिख के, ठीक है, ठीक है, स्टडी टेवल पर करना है, ठीक है, अच्छा, ये सब तो मैं बताया कि ऑनलाइन पढ़ने का बहतर देगा ठीक, अब तुम लोग आगे जब हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे, थानिया टॉपइक को उठाएंगे, ठीक है, वो भाद में डिस्कस करते हैं काम्लोक खॉपिक स्टार्ट करेंगे यह बात में करेंगे, जब टॉपिक स्टार्ट होगा, चलो मैं एक्जाम्पल से बुछता हूँ, मैंने ट्रिक्नोमेट्री स्टार्ट कर दिया, ट्रिक्नोमेट्री की पढ़ाई स्टार्ट हो गई, पहली क्लास थी, तो as a teacher, मैं आप लोगों से क्या उमीद करता हूँ, क्या आप लोग क्या करोगे, कैसे पढ़ाई करोगे, क्या करोगे, सबसे बड़ी बात है, सिंसेरिटी, सिंसेरिटी जो है, सिंसेरिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटलिजन्स है, बहुत तीसमार खाऊँगे, अब तुम सिंसेर नहीं हो, डेली एक टाइन टेबल के हिसाब से नहीं पढ़ाई करते हो, टीचर्स या पैरेंट्स की बात नहीं मानते हो, तो कहीं नहीं नुकसान हो जाएगा, ठीक है, जैसे कि इस क्लास में भी, लाई क्लास में भी कुछ स्टुएंट ऐसे होंगे, जो ह सारे बच्चे हमारे पास जो 11th में आये थे, क्या वो 95% वाले स्टुएंट थे, नहीं थे, कुछ 70% वाले थे, कुछ 60% वाले थे, ठीक है, कुछ 80% वाले भी थे, लेकिन अब जब 12th का जब उनका माक्स आएगा, तो उनके 10th के माक्स से भी बहतर आएगा, ठीक है, वो क्य इस दिमाज चलता है, लेकिन अगर लगे हुए हो जिद है, तो भई निकाल लोगे अपनी गाड़ी, ठीक है, एसाइन्मेंट जब तुमको मिलता है, खास कर अगर प्रिंटेड वाला बुक्रेट अगर तुम यहां से ले जाते हो, पोचिंग से, तो उस पे सा मार करके रख करना बुक्रेट में, ठीक है, मार्किंग क्यों करते हो, कि जब तुम्हारा जब पेस्ट आता है, जब रिविजिन का समय आता है, तो तुमने जब सौ पहले राउंड में लगाए थे, तो अगले राउंड में सिर्फ 15-20 सवाल लगाने हैं, ठीक है, क्योंकि 80 सवाल को तु है, तुमको मार्क करके रखना है, ठीक है, मैट्स में खासकर समझने वाला सिस्टम रखना है, ठीक, एक बर समझने लो कि क्या होता है, कभी कभार, कभी कभार ही मैं बोलूगा कि इसको रट लो, ठीक, ज़्यादा तर मैं इसको समझाई देता हूँ, और खासकर रटने वाल लिक वाना चीज है और फॉर्मुला में रख देने सांसर आसानी सा जाएगा उसको डिराइट करने ना होगा तो बहुत समय लुक्सान हो जाएगा ज्यादा तर एक बार समझ लेना है और फिर लिख लिख के पढ़ना मैस में फॉर्मुले रटने रटरिंग के लिए तुमको क्या करना है एक बार देखना है question देख लिएumental पढ़ने वाला आचा उसका square था क्यूब था bracket था क्या था उसको बार्-बार लिख लिखकर को करना चीक है समझना एट लिखना है पढ़ने वाला सिस्टम नहीं है, बेड में लेट के आराम से मैट्स पढ़ रहा है, अगें ये सिस्टम नहीं चलेगा, ठीक, सॉल्ड एक्जाम्पल होगा तब भी नहीं, और फॉर्मुली को अपलाई कर रहा है, ठीक है, हर बार एकदम से एकदम बेसिक से स्टार्ड कर देन अगर कासकर अगर फार्मुला बताया गया है, यह फार्मुला उस करोगे, तुमारा बचेगा, ठीक, अब तुम कॉम्पटिशन के तयारी कर रहो, यहाँ पॉर्मुला बननता ही इस दुनिया में इसलिए है, कि तुम्हारा समय बचा सके, तुमको दू मिनिट में एक तो तुमको कोशिश करना है कि फार्मला या ट्रिक जो बताया गया क्लास में उसका यूज करना करके अगर तो आंसर लाते हो तो तुमको ज्यादा अच्छा बेनेफिट होगा तुमारे लिए ठीक है अच्छा क्वेस्चन कई बार तुम लगाओगे तो कई बार लगता हो अभी जैसे इंटेग्रेशन हम लोग कर रहे थे तो तुम लोग लगाओगा कि यार सेम चीज दो तरीके से भी हो जा रहा है तो जब भी कोई क्वेस्चन तुम सॉल्व करते हो तो एक बार जरू तुमा अपना धिमाग खुलेगा उतना तरीके उतना ट्रेक सीखो गया है ठेक को सबी को साथ क्रहों जम के प्रैक्टिस आखरी चीज जो है तो जम के प्रैक्टिस करना है मतलब सवाल इतना लगाना है इतनी इतना घर में रद्दी हो जाए कि फिरवाले बोले क्या पढ़ रहो भ जसमें कोई जरूर नहीं है कि किस लेवल का पेपर होना चाहिए वह जो ब्राउन वाला होता है ना जोगता है इससे प्रिक्स के लिए ब्राउल वाला यूज़ोज्व कोई फ्रावाल ही आधर हो सकता है तो ऑच्छा थोड़ा सा फैर कॉपी यूज़ करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा ठीक है एक्सराइज प्रैक्टिस के लिए वो घटिया वाला पेपर वाला और क्लास के लिए अच्छा पेपर यूज़ करोगे तो ठीक रहेगा ठीक वह सुख्षा, सभी को ठीक हो, यहाँ साथ में हो चा弟ी अब हम लोगए है कंञे अबसे एक्स पेपेशचिन बता दी तुम्हारी जो एक्सपेशच्यों कि यह सब बड़िया से पढ़ा दिया जाया है साराप से लेवस कंट्रम हो जाया अब आते हैं नहीं चीजोद did for this and the next business Minister किया और थेस्ट से नहीं बचना है बहुत सारे लोग क्या करते है अच्छा भी तयार नहीं इस बार देते हैं अगली बार देंगे अगली बार थे प्यारी हो जाएगी तब करेंगे कोई फरक ने पड़ता जब टेस्ट हो तो टेस्ट को तो जरूर दो कम से कम तुम्हें ये तो पता चल जाएगा कि उस वक्त कैसा था ठीक हमारी कोचिंग में जितने भी टेस्ट होंगे वो बोर्ड के मार्क्स में नहीं जुडएंगे उसका टेस्ट होंगे अब सब्च्ट जो आ जो वो बोर्ड के इसको नि जुड़ता है तो कोई ढधिकी बात नहीं है ठीक है टेस्ट सारे देने हैं हम लोग के पहला होता है CRT CRT से मतलब हो गया तुम्हारा कि Class Revision टेस्ट के Class Revision Test को हम लोग CRT मोलते हैं मतलब कि जो टॉपिक चल रहा है उस हपते के उसी हपते का जो टॉपिक है उसी समन्दिर पुछा जागा टॉपिक स्पेसिफिक टेस्ट होता है छोटे टेस्ट होता है कॉंसेट सीखने के लिए CRT वाले जो टेस्ट होता है यह सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है यह ज़्यादातर हम लोग Guardian के साथ ईस्कास नहीं भी करते हैं उनलेश की गारंजेन आगर फूँछना चाहता है कि आँआटी में कैसे नम्बर आते हैं तो डिसकस करते हैं लेकिन हम लोग उसका बहुत जो है डेटेल में उसको डिसकस नहीं करते हैं जेई मेन ज़े में पैटर्ण पर कुछ टेस्ट होते हैं जो तीन घंटे वाले कम्प्यूटर पर जो टेस्ट होते हैं वो होगा वो ज़्यादातर हर दो हप्ते में होता है लगबक जब ज़े में का एक्जाम नज़िक आता है तो हर दूसरे दिसरे नहीं होने लाएगा एक ऐसे हर हप्ते में एक बार करते हैं जैए एडवांस्ट वाला जो है यह भी अप्तिती आता है वो सब भी कराएंगे लेकिन वो एक्जाम नज़िक आता है तो जैसे अभी यूप्यटी नहीं आ रहा है लेकिन क्या होगा कि जब जुलाई-उलाई का टाइम आएगा तो यूपिट्यूल के भी टेस्ट होंगे आला कि आफ लाइन होते थे इस साल हम लोग कही आफ लाइन की जगा ऑन लाइन कर दें तो टेस्ट से संबंदित कोई क्वेश्चिन इसके पहले हम दूसरे वाल है तो अभी पूछ लो कि चालो फिर बढ़ते हैं आफ और क्या है